एक अंतर आत्मा को छू लेने वाली कहानी की ओर चलते हैं आज बच्छों का मन बड़ा नाजुक होता है नाजुक के साथ पावन भी होता है कई बार ये पावन मन बड़ी प्रेणा की ओर ले जाता है ऐसी एक कहानी में बड़ी प्रेणा को लेकर एक छोटी सी नन्नी बिटिया के साथ हम आज आपको मिलाने वाले है नन्नी बिटिया का नाम खुशी है खुशी माता-पिता की लाडली है, दुलारी है, नट-कट है और समझदार भी बहुत है रोज स्कूल जाती है वहां से बच्चों के भाव भावनाओं को अपनी समझ और सोच में पिरो करलाती है और अपने ममी बापा को बड़े प्यार से सुनाती है वहां के नट-कट किस्से रोज यही माता-पिता सुनते रहते है ये करम नियमित रूप से चलता आ रहा है अचानक खुशी एक दिन नर्वस होके बैठ जाती है और खाना-खाना छोड़ देती है सुबह से शाम हो जाती है माता-पिता दोनों परिशान रहते है कि हमारी ननी बिटिया खाना क्यों नहीं खा रही बिटिया से आगरे करते है बार-बार समझाते हैं कि बैटा खाना खालीजिये लेकिन वो अकनी जिद में अडी रहती है कि मैं खाना नहीं खाली बार-बार समझाते हुए भी माता-पिता बड़े दुखी थे खुशी आँचों के साथ एक ही चीज कहती है कि मैं खाना खालूंगी लेकिन आपको भी मेरी एक शर्थ माननी पड़ेगी माता पिता ने तुरंत उन भाहों को समझ कर कहा कि बेटा हम आपकी हर शर्थ मानने के लिए तयारा आप खाना खा लेजी और बिटिया ने खाना खाया खाना खाने के तत्पत्षा, खुशे ने का, कि अब आब हमारी बात मानिये, मेरी शर्थ मानिये, माता पिता ने का, कईए बेटा, क्या चीए आपको, खुशे ने का, कि मुझे अपने सर के सारे बाल कटवाने, ये सुनकर माता पिता दोनों चम्बित हो गए, कि हमारी बिटि लेकिन नहीं समजी उसकी जिद ठी मानकर माता पिता ने बाल कटवा और बिप काम किया है इसने अपने सर के बाल कटवा कर प्रेम का संदेश दिया मेरा बेटा कैंसर से बीडी थे इलाज के कारण उसके सारे बाल खत्मों में इस कारण वह स्कूल नहीं आ रहा था बच्चे उसको चिडाते थे जब आपकी बेटिया को ये पता चला तो उसने इस्कूल में कहा कि मैं अपने सर के बाल कटवा लूँ तो क्या आपका बेटा स्कूल आ जाएगा और आज देखिए आपकी बेटी ने बाल कटवाए वो आई है मेरे बेटे को ये पता चला तो वो भी स्कूल आया है खुशी के पिता को उस महिला ने बोला कि आप धन्ये जो इस बेटिया के पिता है इतने में पिता की आँखों में आसू थे मनमिशलित था और हमारी नन्ये बेटिया ने जो प्रेम का बड़ा संदेश दिया है उससे उनका सरगर उसे उचा था आँखों में आसू लिये खुशी के पिता चल बड़े खुशी दिमा की हो कहते हैं बेटिया इतनी समझधार होती है खुशहाल वो नहीं जो अपनी शर्टों पे जीते हैं बलकि खुशहाल वो हैं जिने लोग प्यार करते हैं और दूसरों के लिए अपने आपको बदद देते हैं ये बड़ा संदेश खुशी दुआरा दिया गया इस संदेश को लेकर माता विता दोनों गोर्वान ती थी आईए चलते हैं इस प्रेणा ना एक कहानी की और कुछ प्रेणा लेने जये